Hello friends, Isha kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आप आपके साथ शेयर करें मार्शमेलन की एक यूनिक सी डिश, तो जिसे आप शेक भी कह सकते हैं या फ्रूट पंच भी कह सकते हैं। तो खरबूजे का पंच बना रहे हैं, तो इसके लिए आपको एक अच्छा ऐसा खरबूजा ही लेना है। दो तरह, दो तीन तरह के आते हैं, तो आपको मोटे छिलके वाला लेना है, पतले छिलके वाला नहीं लेना है। उसको लेना है और ठंडा एकदम लेना है। फ्रिज में आप रख दीजिए इसको ला करके, एकदम वो ठंडा होना चाहिए और ठंडा ही बनाने के बाद भी ठंडा करके ही इसको हमको लेना है या सर्व करना। जैसे आपके घर गेस्ट आने वाले हों तो आप इसे बना के रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही डिलीशियस बनता है। तो सबसे पहले आपको ये खरबूजा लेकर के धो करके ठंडा कर लीजिए, उसके बाद इसको बनाइए। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आता है, उस बेल को ज़रूर बजाइएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, ये कैसे बनाना है, क्या करना है। तो सबसे पहले हमको खरबूजे का ऊपर से ऐसे ये ढक्कन जैसा हमको निकाल लेना है, बहुत आराम से, बस एक ढक्कन जैसा निकालना है। तो अब हमको स्कूप कर से या किसी चम्मच से आप इसके अंदर का सारा पल्प जो है सब निकाल लेंगे, इसके सारे बीज सब कुछ बाहर निकाल लेंगे। तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आता है, आप आसानी से निकल लीजिए। तो इसको इस तरह देखिए हम निकाल लेंगे। ये बीज, बीज को आप निकाल के अलग कर दीजिए, बीज का हमको यूज़ नहीं करना है। तो इसको आप सुखा करके भी यूज़ कर सकते हैं। किसी सब्जी वब्जी की ग्रेवी बनाते हैं तो उसमें ज़रूर ये यूज़ की जाती है। तो इसको आप माइक्रोवेव में भी रख के एक मिनट के लिए रख दीजिए, एकदम से ड्राई निकलेगा। उसको आप एक कपड़े से मल दीजिएगा तो सारे छिलके इसके निकल जाते हैं। तो ये देखिए इस तरह निकाल लिया है जैसे, तो इसी तरह सारा हमको निकाल करके इसको एकदम खाली कर लेना है। चारों तरफ से पूरा चम्मच से निकाल लेना है, या आप नाइफ़ लीजिए या स्कूपर आता है उस, उससे भी स्कूप कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह हमको सारा निकाल के खाली कर लेना है। उसमें कुछ टुकड़े रहेंगे जो खाने में उसका अच्छा लगता है। देखिए इस तरह हमको खाली कर लेना है और थोड़े बहुत हमने इसमें ऐसे छोड़ दिए हैं। तो अब चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। इस तरह आपको सारा निकाल लीजिए। तो देखा बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, बहुत जल्द बन जाता है ये। तो इसलिए आप बनाइएगा ज़रूर, एक बार एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए ये सारे इस तरह हैं। तो अब हमको एक जार लेना है। जार में हमने जो ये पल्प निकाला था इनको डाल देंगे। तो इसको छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे।
ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो ये हमने जार में डाल लिया है और इसको हमको ऑफ़ ऑन ऑफ़ ऑन करके चलाना है। तो ये इतना थोड़ा सा हमने बचा लिया है। इसको पल्स मोड पे चढ़ाना, चलाना है। तो हम चीनी डाल रहे हैं इसमें, पिसी हुई चीनी लेनी है। दो चम्मच हमने लिए अपने मीठे अपने टेस्ट के अनुसार आप लीजिएगा और अगर नहीं भी लेंगे तो भी ये अच्छा लगता है। तो दो चम्मच चीनी लेने के बाद अब हमने इसमें अमूल फ्रेश क्रीम लिया है, दो तीन चम्मच लिया है, दो से तीन चम्मच लेना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप आधा कप दूध ले लीजिएगा। दूध से भी बहुत अच्छा है, दूध की मलाई जो आती है वो भी डाल सकते हैं आप इसमें। अगर वो है आपके पास तो वो डाल दीजिए। तो ये फ्रेश क्रीम हमने दो से तीन चम्मच इसमें लिया है और इसको हमको चर्न कर लेना है। तो ये देखिए चर्न करने के बाद ये ऐसा तैयार हो गया है। तो एकदम बढ़िया क्रीमी टेक्सचर है। तो इसे हम साइड रख देंगे और हमने जो खरबूजा लिया था उस खरबूजे को लेंगे जिसका हमने सारा पल्प निकाल दिया है। कुछ अंदर रह गए हैं छोटे छोटे टुकड़े में। तो इसमें ये जो बचा हुआ था पल्प वो डाल देंगे खरबूजे का। तो इसको अंदर इसी में डाल देंगे। और अगर आप चाहें तो ना भी डालें तो भी चलेगा, पर अगर डाल देंगे तो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब इसमें जो हमने बनाया था प्यूरी वो डाल देंगे। तो देखिए ये हमारा खरबूजा पंच तैयार हो गया है। तो ये हम अब इसमें जैसे जो रोस्टेड सीड्स आती हैं, जैसे सभी मिक्स भी आती है अलग अलग भी आती है, तो ये हमने खरबूजे के बीज को ही लिया है। ये रोस्टेड है, जैसे कद्दू का है, सभी मिक्स सीड्स होते हैं, सभी बीजे, खीरे की, ये सब चीज़ों के मिक्स आते हैं। तो ये खरबूज, कद्दू का डाला और ये चिया सीड डाल दिया। ये सब ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ही डालिए, नहीं तो मत डालिए अगर आपको इसका टेस्ट नहीं पसंद है। ये अलसी के बीज हैं, जिसको फ्लैक्स सीड भी कहते हैं, तो इसको डाल दिया। अब इसमें हमको ड्राई फ्रूट वगैरह डालना है, अगर आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। तो ये हमने बादाम डाल दिया, कटा हुआ, बारीक कटा हुआ बादाम है और ये बारीक कटा हुआ पिस्ता। तो इस जगह पर ना क्रश भी आप डाल सकते हैं, स्ट्रॉबेरी वगैरह के जो आते हैं, ऑरेंज, स्ट्रॉबेरी, मैंगो, पाइनएप्पल, ये सब के, ब्लैक करंट के, ये सब जो भी पल्प आपके पास हो आप डाल सकते हैं। ये ड्राई है, ब्लैक करेंट्स सूखा हुआ केन में आता है, वो हमने लिया है, ये हमने डाल दिया। इसको डालने के बाद आप इस पर जो चाहें तो आप किशमिश भी डाल सकते हैं, हमने डाला है जैसे, आप डालना चाहें तो डाल दीजिए, अखरोट डाल दीजिए, अखरोट बारीक काट के अखरोट या अखरोट का थोड़ा सा क्रंच करके डाल दीजिए। तो ये काजू डाल दे रहे हैं, काजू को कट करके दो से तीन काजू हमने लिया है। आप जो फ्रूट्स और जो नट्स आपको पसंद है आप वो इसमें डालिए। आप इसमें चॉकलेट भी डाल सकते हैं, टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, जो चाहे आप उसमें डाल करके सर्व कीजिए। तो इसे इस तरह इसको हमको तैयार कर लेना है।
बच्चों को जैसे आप दे रहे हैं तो इसमें चॉकलेट सिरप या चोको चिप्स डाल दीजिए तो बच्चे अच्छे से एंजॉय करेंगे। पर ऐसे क्या होता है, बच्चों को ना नट्स पसंद होता है, ना ही खरबूजा पसंद होता है, तो इसलिए आप बच्चों को चॉकलेट डाल के दीजिए। देखिए ये जो ढक्कन लिया था उसका भी हमने अंदर से पल्प निकाल दिया है और इस तरह ढक करके अब हमको फ्रिज में रख देना है। दो से तीन घंटे रख दीजिए, अच्छे से चिल्ड हो जाए तो ही सर्व कीजिएगा। तो जैसे आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो आप ज़रूर बना के उनको ये सर्व कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में हम बहुत जल्द मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।